Hello friends, welcome to our channel, Crypto with Vishal आज का वीडियो गाइस बहुत important होने वाला है और normally मैं अपने वीडियो में ये नहीं बोलता हूँ किस वीडियो को share करिएगा पर ये वीडियो share करना बहुत जादा ज़रूरी है उन लोगों के साथ जो अभी भी Bitcoin को यहाँ पे नहीं समझ पाए है report है basically कुछ जिसके बारे में discuss करेंगे इसके रावा कुछ और important updates है जिनको हम लोग discuss करेंगे Bitcoin के ETF के volume के बारे में Bitcoin के chart के बारे market में क्या चल रहा है सब के बारे में discuss करेंगे बहुत quickly मैं चीजों को लेता हूँ फिर जो important चीज़ है उसको discuss करेंगे market cap 0.1% up है volume के बारे बारे बात करेंगे 9.4% down है inflow का कोई data रात से अब तक नहीं आया कल के दिन में total 4 inflow के data हमें देखने को मिलेते fear and gear index extreme greed में है 76 में पिछले एग घंटे के sentiments देखेंगे sale की तरफ है और अगर heat में आपकी बात करें BTC 0.82% down on ethereum 0.6% अब यहाँ पे चल रहा है Bitcoin के बारे में guys बात करें तो जब भी वीडियो बना रहा हूं मैं Bitcoin का price है 51,200 और जो हमने एक range draw करी थी फिलहाल Bitcoin उसी range के अंदर है हम लोगों ने एक area बनाया था triangle बनाया था जिस triangle को Bitcoin ने break कर ला और इसके बाद वो जो triangle का area था वो ही Bitcoin का resistance फिलहाल के लिए यहाँ पे काम कर दा है मैंने आपको कल के वीडियो यह बताया था 50,000 57,507,69 या फिर आप बोल सकते हैं 50,700 का level हमारे पास support के लिए और जो सब से important area जो देखना है वो है 48,600 का अगर वो break होता है तब हम बात करेंगे crash आ रहा है जब तक वो नहीं होता छोटा मोटा यहाँ पे जो correction है वो ही हमें फिलहाल के लिए देखने को यहाँ पे मिल रहा है volume के बारे बात करें तो कल का दिन बहुत दिनों बाद ऐसा हुआ है कि हमें एक negative info यहाँ पे देखने को मिला है क्योंकि gray scale की जो selling थी वो ज़्यादा हुई है और buying यहाँ पे कम हुई है specifically fidelity की तरफ से कुछ buying देखने को नहीं मिली है black rock की तरफ से भी बहुत कम buying देखने को मिली थी BTC और fidelity के पास 87,557 BTC जो है यहाँ पे पढ़े हुए है अब आ जाते है important चीज़ के ऊपर कल मैंने एक tweet किया था यहाँ पे tweet का reply किया था तो जो European Central Bank है उनका यह बोलना है कि bitcoin has failed to become a global decentralized digital currency साथी इन्होंने यह भी बोला है कि the recent approval of an ETF doesn't change the fact that bitcoin is costly slow and यह पता नहीं क्या word लिखा है inconvenient अभी inconvenient को समझने की कोशिश करेंगे but important line इन्होंने यहाँ पे लिखिए कि ETF approval for bitcoin the naked empires new clothes इस tweet का मैंने यहाँ पे revert किया था और जब मैंने revert किया तो मुझे लगा यार मज़ा आ गया पर इसके बाद जब पुझे कुछ चीज और मिली ना तो वो important चीज आपको समझाना चाहूंगा जो European bank यह चीज के बारे में बोल रहा है अगर हम उस euro को bitcoin के comparison में देखते हैं तो यह उसका हाल है यह उसका downfall देखने को हमें मिल रहा है आप देख रहे हो यह क्या downfall आपको देखने को मिल रहा है जब मैं इसका euro को bitcoin के comparison में यहाँ पे देख रहा हूँ जिसका अपना हाल यहाँ पे खुद का इतना घराब है bitcoin के लिए वो यहाँ पे किस तरीके से इस चीज को compare कर रहा है यह समझ से यहाँ पे बाहर है अगर आप website पे जाएंगे न यह पूरे article की तो यह देखे क्या दाला इन्होंने बोला है कि today जो bitcoin का transaction है वो slow है costly है और inconvenient है inconvenient का मतलब मैं आपको बताता हूँ अगर आपको मतलब नहीं बता है हिंदी में बताता हूँ आपको मतलब inconvenient का मतलब होता है असुविधा जनक अगर नहीं पता है आपको तो असुविधा जनक inconvenient है slow है costly है कौन सा मतलब यह किस बेस पर यह कहानी चल रही है मुझे नहीं पता मुझे अगर इंडिया से यूएस में रुपे भेजने है या या यूरोप में रुपे भेजने है उससे जादा सस्ता है bitcoin और उससे जादा fast है यहाँ पर किस बेस पर यह बोल रहा है पता नहीं इसी के साथ अगेन वही वाली कहानी कि इसका use criminal activities के लिए होता है और payment के लिए तो बहुत कम होता है और रिपोर्ट में बहुत सारी चीज़े लिखी हुए अभी इस रिपोर्ट का रिप्लाई में आपको यहाँ पर करूगा कि बात हुए है कि भाई उन्होंने तो और illegal activities को बढ़ा दिया 30 डॉलर फ्री bitcoin देने को लोग लोगों को बोल दिया x y z यहाँ पर मैं आपको चैनलिस का एक डेटा यहाँ पर दिखाता हूं और उसके साथ बात हम लोग यहाँ पर बात करेंगे और यह बहुत जिनी चीजे लीगल के लिए हुई है 2018 के लिए जितना बिटकोईन का ट्रांजेक्शन हुआ है उसमें से 0.32 परसेंट चीजे लीगल चीजों में यूज हुई है 2019 में बढ़के 1.29 हो गया और अगर 2023 की बात करते हैं तो मात्र 0.34 परसेंट जो है वो इलीगल ट्रांजेक्शन हुआ है बिटकोईन का बाकी सारी चीजे जो है वो सही तरीके से हुई है 2022 में यह 0.42 था 2021 में यह 0.14 परसेंट था मुझे नहीं पता कौन सा डेटा देखके यहाँ पर यह लोग यह भेज रहे हैं यही मैंने चीज यहाँ पर डाले भी कि क्या इंटर्न है कोई क्या जिसने ट्वीट किया यह जो रिपोर्ट है यह किसी इंटर्न ने बनाई है क्या या पता नहीं कॉपी पेस करके कहां से ल जो है जो क्रिमिनल एक्टिविटीज हुई है वो हुई है और अगर आप उसको देखोगे तो एक परसेंट जितना यूरो का वॉल्यूम था उसका एक परसेंट इलीगल चीजों में यूज हो रहा है भाई आपका एक परसेंट यूज हो रहा है बिटकोईन की बात करोगे तो वो चलो एवरेज भी यहाँ पर माल लू ना तो 0.5% है आपका 1% यूज हो रहा है बिटकोईन का यहाँ पर 0.5% यूज हो रहा है आपको एक और बहुत इंपोर्टन चीज बताता हूं मैं यहाँ आप लैरी फिंक 2017 में बोलते थे कि भाई बिटकोईन जो है वो तो मनी लॉंडरिंग के लिए यूज होता है 2017 में 2020 में आते आते इनकी चीजे बदल गई क्या कि नहीं भाई बिटकोईन जो है ना आने वाले टाइम में कुछ फ्यूचर में कर सकता है और 2024 में अपना ETF इन्होंने लॉंच कर दिया इन जैसों की रिपोर्ट की वजा से बहुत लोग वो टाइम पे बाई नहीं कर पाए मैं भी उन्हीं लोगों में से था 2011 में बिटकोईन के बारे में पता चला 13 में बिटकोईन के बारे में पता चला पर यहीं चीज़े थी कि गलत है यहीं चीज को यूज मत करो वो time पे अगर buy कर लिया होता तो आज पता नहीं कहां बैठा हुआ होता मैं कौन इसका responsible है इसके responsible यह reports है और यह वही reports है जो आने वाले time में खुदी buy करे बैठे होंगे सीधा सा उद्देश यह अगर आप देखोगे ना even Michael Saylor ने क्या किया था 2013 में उनका भी यही बोलना था Bitcoin पूरे का पुरा scam है आज सोच बदल गई है मैं समझ सकता हूँ इस बात को की सोच को बदलने में time लगता है पर आपकी उस सोच की वज़ासे बहुत सारे लोग ऐसे थे जो वहाँ पे नहीं गए उसका कौन responsible है यहाँ पे आपने एक रिपोर्ट अपनी च्छाप दिया अब इस रिपोर्ट का अगर कोई पूछने जाओ ना तो कोई reply नहीं यहाँ पे आप ट्विटर पे पूछते रोगे कोई रिवर्ट नहीं आएगा अब चेनल इस ने जो रिपोर्ट दी इसका आप reply करो और reply कहीं से भी कहीं तक निकल के यहाँ पे नहीं आएगा simple words में यह समझाना चाहरा हूँ आपको कि जितने लोग हैं चाहे यहाँ पे ब्लैक रॉक हो चाहे यहाँ पे माइकल सेलर हो चाहे यह बैंक्स हो यह सब के सब को अपना फायदा यहाँ पे चाहिए और नॉर्मल लोग हम जैसे लोग क्या करते हैं इनी लोगों की बातों को सुनते हैं और यह लोग ही क्या करते हैं कि पर्टिकुलर पॉइंट पर जाके बाई कर लेते हैं और उसके बाद अपना कोई प्लान है बड़ा प्लान ले आते हैं 2000 जब बिटकुईन का रेक 25,000 डॉलर चल रहा था उस टाइम पर माइक्रो स्ट्रेटेजी लेके आता है कि हम तो अपना बिटकुईन का ETF लेके आ रहे हैं क्या रातो रात आपको प्ला चल गया ETF लेके आ रहे हो भाई साल भर की तो प्लैनिंग करी होगी ETF लेके आने वाले हो बहुत US गौर्णमेंट के साथ पहले से भी बात करी होगी अप पर उपर के प्राइस पे लेगी तब आप उन्हें डम कर दोगे यहां पर फिर फस जाएंगे और वो बोलेंगे यार क्रिप्टोकरंसी तो बेकार है बिटकॉइन में इंवेस्ट करना तो बेकार है क्यों कि यह पूरे तरीके से मार्केट के बेनिपुलेट कर लेते हैं छो से उसको समझने की कोशिश करो उसके बाद भरोसा हो तो जाके इन्वेस्ट करो यहां पर अगर भरोसा हो जाए बिना किसी रिपोर्ट को पड़े हुए यह जो रिपोर्ट है फाल्तु की है अगर समपड़ोगे यह रिपोर्ट को बैठके मैंने पढ़ा नहीं क्यों कि किस सोच के साथ उसने इतनी बड़ी चीज़े उस टाइम पर कर दी जो आज प्रॉब्लम आ रही है हमारे सामने वह धीरे धीरे उन्होंने वही टाइम पर उसको सोच के रिपोर्ट को छोड़ दो यहां पर इवन मेरे वीडियो भी देखना छोड़ दो मेरा भी समझना तो मैं फिर से बात खाली यहां पर बिट्कॉइन की करदा हूं और कोईंस की यहां पर नहीं करदा हूं आगे चलते हैं थोड़ा सा यहां पर बला जीन ने बड़ा इंटरेस्टिंग सा ट्वीट की आया यहां पर वैनने टेलीग्राम पर भी शेयर किया था 14 कंट्री ऐसी ह है जहां पे bitcoin का price all time high चल रहा है 14 country और आने वाले time भी यह number और बहुत बहुत बढ़ा होने वाला है क्यों hyper inflation हो रहा है वहाँ पे उस countries के अंदर क्यों mismanagement की वजा से कहीं पर banks fail हो रहे हैं कहीं पर कुछ fail हो रहे हैं तो वही तो bitcoin बोल रहा है ब्लॉक्चेन बोल रही है government की जववत नहीं है bitcoin बोल रहा है currency की जववत नहीं है अब जब यह दो चीज़े आ गई तो भी जब ना पड़ेगा इनको तब देखिएगा किस तरीके से चीज़े चेंज हो जाएंगे जैसे लैरी फिंग की चेंज हुई है माइकल सेलर की यहां पर चेंज हुई है Nigeria की तरफ से भी कुछ इसी तरीके से चीज़े चल रही है Nigeria में crypto currency exchanges को block किया जा रहा है और अब crypto currency की वेबस साइट से ब्लॉक किया जा रहा है क्योंकि government चा रही है currency बहुत ज्यादा नीशे गिर देखिए inflation बढ़ता जा रहा है government का यह मानना है कि पैसे को crypto currency भी इंवेस्टमेंट करने से रहको इसके लिए exchanges को बंद कर दो, websites को बंद कर दो, VPN से सब कुछ वहाँ पर भी भी चलना है, तो countries जो है न, उन countries की हाला तोरी है, यहाँ पर दीरी-दीरे खराब और उन सब चीजों का solution एक ही है, जो यह आज accept करने को तयार नहीं है, आने वाले time में accept करेंगे, वो है यहाँ पर बिटकोईन, भले ही, 2024 में भी आने के बाद, इनको समझ में नहीं आ रहा है, पर आने वाले time में, एक ही solution मचेगा, और तब इनको accept करना पड़ेगा, और तब ही शायद इंडिया भी यहाँ पर accept करी, को कि इंडिया हमेशा भी यहाँ पर बिटकोईन का use होने लगेगा, तो यह था गाईज अपडेट जो चल रहा है मार्केट में, और यह रिपोर्ट ना, लिटरली में, हिलेरियस है, और समझ से परेए कि किसने यह पूरा research करके यहाँ पर tweet डाला, आप लोग का opinion है, आप लोग का क्या सोचना है इन सब चीजों के बारे-बारे में, जरूर मुझे एक बार comment बॉक्स पे बताईएगा, तो इतरे हैं अमारे आज का वीडियो, पसंद आए आपको, इसको लाइक होशे जरूर केगा, चैनल में, अगर आप नए हैं, फर्स टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्स्राइब कर लीजेगा, और बाकी regular updates के लिए, टेलिग्राम का चैनल आप जॉइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के description में मिल जाएगा, सारे updates जो भी quickly मेरे पास होते हैं, सबस्राइब पहले में उसे, टेलिग्राम के उपर ही share करता हूँ, thank you friends,